नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? काफ़ी दिनों के बाद मैं आज कोई रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। इधर तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी तो आज मैं आपको बताऊंगी व्रत वाली खिली खिली खिचड़ी बनाने की बहुत ही आसान विधि। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई चढ़ा लेंगे गैस के ऊपर, गैस ऑन कर देंगे, इसको गर्म होने देंगे। दो बड़े चम्मच इसमें डालेंगे रिफाइंड। अगर आप व्रत में रिफाइंड नहीं खाते हैं तो आप देसी घी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसमें तीन लाल मिर्च डालेंगे, साबुत वाली। हम हरी मिर्च नहीं डालते हैं। सबसे ज़्यादा कमाल इसी मिर्च का होता है, अगर आप मिर्च खाते हैं तो। तो इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, सौंधापन आता है। तो प्लीज़ ट्राई यही करिएगा कि लाल मिर्च ही डालें। और उसके बाद साबूदाना मैंने देखिए दो तीन घंटे पहले भिगो के रख दिया था, बहुत अच्छे से भीग गया। साबूदाना दो तीन पानी से आप धो लीजिए और जब भी भिगोइए तो, तो एक अंगुल पानी उससे ऊपर रहे, थोड़ा सा पानी मतलब ऊपर रहे, पूरा सूखा ना रहे, तो ये फूल के रेडी हो जाता है बहुत अच्छे से। दो तीन पानी से वॉश कर लीजिए। कढ़ाई मेरी गर्म हो चुकी है, मैंने डाल दिया है मिर्च और उसमें मैंने डाल दिए हैं आलू। कच्चे आलू से मैं बनाती हूँ हमेशा, कभी भी उबाल के खिचड़ी मत बनाइए, उबले आलू की खिचड़ी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है। तो आ, कोशिश यही कीजिए कि बारीक बारीक खूब आलू आप काट लीजिए कच्चे आलूओं को और दो तीन पानी से वॉश कर लीजिए और बस इससे बनाइए, बहुत अच्छी खिचड़ी बनेगी। देखिए, और सबसे बड़ी बात, इसे हम दो मिनट तक अच्छे से तेज़ आंच पे आलूओं को भून लेंगे। इससे होगा ये कि इसमें सौंधापन थोड़ा आ जाता है खिचड़ी में। और बस उसके बाद हम इसको थोड़ी देर ऐसे छोड़ देंगे, उलट पलट करके हम इसे दो मिनट तक भूनेंगे और जिसमें इसमें सौंधापन आ जाए, खिचड़ी बहुत अच्छी बनती है। जिस विधि से मैं बता रही हूँ थोड़े से सामान में। अब इसमें हम डाल देंगे सेंधा नमक स्वादानुसार, कम ही डालेंगे और उसके बाद नमक कम ही खाना चाहिए। सेंधा नमक तो मैं रेगुलर खाती ही हूँ, मेरे घर में खाया जाता है, आप लोग भी खाइए, बहुत अच्छा रहता है स्वास्थ्य के लिए। बस इसके बाद हम इसे ढक देंगे, थाली के से इसे ढक देंगे और पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसे ढक देंगे, आँच को धीमा कर देंगे। और इधर देखिए मूंगफली के दाने मैंने भून कर रखे थे, सुबह ही भून लिए थे। इस समय दोपहर है, मैं दोपहर में खिचड़ी बना रही हूँ। मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो एक रुमाल ले लिया है मैंने, उसमें मूंगफली के दाने रख दिए हैं और बेलन इस पर हम दो तीन बार बेलन चला देंगे। होगा ये इससे कि छिक्कल सब निकल जाएंगे और थोड़ा टूट जाएंगे मूंगफली के दाने, तो वो अच्छे से मिल जाते हैं sabudane ki kheer में। आप साबुत साबुत डालेंगे तो उतना मज़ा नहीं आएगा खाने में, लेकिन आप इस तरह दो पीसेस में हो जाएंगे ना, हल्के से आप वो हाथ से दबा के बेलन चला देंगे तो उसमें दो पीस में बहुत अच्छे लगते हैं। इसके बाद इसी रुमाल को हम साफ़ करने के बाद इसमें साबूदाना फैला देंगे और इसको पंखे के एक कलछी की सहायता से देखिए मैं सारा साबूदाना इसमें निकाल के फैला रही हूँ। जितना मॉइस्चर होगा सूख जाएगा अच्छे से और तब आपकी खिचड़ी चिपकेगी नहीं। तो इसे पंखे में एक सेकंड के लिए केवल फैला दीजिए, ज़्यादा नहीं, बस पानी सूख जाए हल्का सा, बस उतना ही है। तो इसे हम फैला देंगे अच्छे से बारीक बारीक, देखिए फैलाया है मैंने। और इधर देखिए आलूओं को चेक कर लेते हैं। आलू बहुत बारीक थी तो पक तो गई होंगी, बहुत जल्दी पक जाती हैं आलू। देखिए कितना अच्छा कलर आया। असल बात हम लोगों ने हमने पहले भून दिया था इसे ना, इससे कलर इसका आप देखिए कितना अच्छा आया है। तेल इसमें अब बिल्कुल भी नहीं डाला जाएगा। मैं, मेरी आदत है मैं पहले ही तेल डाल देती हूँ, तो बार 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 तेल डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा लेती है ये साबूदाने की खिचड़ी। दो चम्मच डाल लीजिएगा, चार लोगों के लिए मैं खिचड़ी बना रही हूँ। सारा साबूदाना उठा के हम इसमें डाल देंगे और तेज़ आंच पे इसे खूब अच्छे से भून लेंगे। पाँच मिनट भी नहीं लगते हैं इसे बनाने में, फटाफट साबूदाने की खिचड़ी रेडी हो जाती है। और कोई भी, आप देख रहे होंगे मैंने कोई भी इसमें ज़्यादा सामान नहीं डाला है। अब इसी समय हम इसमें डाल देंगे मूंगफली के दाने, जो मैंने दो भाग में बांट के मतलब इसको टुकड़े कर लिए थे मैंने। और उसके बाद डाल देंगे हरी धनिया थोड़ी सी बिल्कुल, और पुदीना हरा, बहुत अच्छा खुशबू आती है इससे। हरा पुदीना और धनिया आप डाल देंगे तो मज़ा ही आ जाएगा खिचड़ी में। अगर आप टमाटर के शौकीन हैं तो आप टमाटर भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मेरे बच्चे नहीं खाते इसलिए मैंने उसको हटा दिया है। और देखिए हमारी खिचड़ी खिली खिली बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इसे हम पुदीने और धनिए से गार्निश कर देंगे। बहुत अच्छी लगती है खाने, एक बार ट्राई कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। Thank you very much. आइए सब।